नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी हाल ही में 6 अप्रैल को यूनानिमसली, यूनानिमसली का मतलब होता है एक मत से, unanimously weapons of mass destruction and their delivery systems prohibition of unlawful activities amendment bill 2022 को पास कर दिया। ये एक अमेंडमेंट बिल है weapons of mass destruction and their delivery system prohibition of unlawful activities bill का। अब देखो ओरिजिनल एक्ट जो है, क्योंकि अमेंडमेंट का मतलब होता है कुछ चेंजेस करना, तो ओरिजिनल एक्ट जो था उसने बैन किया था manufacturing, transport, transfer of weapons of mass destruction and their means of delivery. तो इसमें मैन्युफैक्चरिंग, ट्रांसपोर्ट और ट्रांसफर ऑफ वेपन्स तो बैन है, लेकिन क्या अगर कोई ना तो मैन्युफैक्चर करे, ना इसको ट्रांसपोर्ट करे, ना इसको ट्रांसफर करे, लेकिन उसको फाइनेंस करे, हम इनमें से कुछ नहीं कर रहे हैं लेकिन हम फाइनेंस कर रहे हैं कि कोई ऑर्गेनाइजेशन को हम पैसे दे रहे हैं कि आप इस प्रकार की चीजें बनाओ, तो उसका क्या होगा? तो इस अमेंडमेंट में उस फाइनेंसिंग को भी प्रोहिबिट कर दिया है, बैन कर दिया है। देखो, to prohibit the financing of proliferation of weapons of mass destruction and their delivery systems to fulfil India's international obligations. तो अब यहाँ पे सवाल आता है कि weapons of mass destruction होते क्या हैं। तो इसलिए इस वीडियो में हम weapons of mass destruction के बारे में पढ़ेंगे, साथ में हम ये भी देखेंगे कि पहले कब कब कौन कौन से देशों के द्वारा कहां पर इसका यूज किया गया है। फिर हम ये देखेंगे कि weapons of mass destruction ये एक्चुअल में ये एक्सप्रेशन, ये लाइन, ये शब्द ये आए कहां से, किसने सबसे पहले इसको यूज किया। और फिर हम ये भी देखेंगे कि इंटरनेशनल कौन-कौन सी ट्रीटीज हैं जिसके अंदर ये बैन है। तो ये काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपके लिए एक सवाल, इसी टॉपिक से ऊपर सवाल है। इस प्रकार के क्वेश्चंस मैं इसलिए डालता हूं ताकि एक आपको क्वेश्चन के तरह पता चल जाए कि हम किसको डिस्कस करने वाले हैं, फिर उस पूरे को टॉपिक को डिस्कस करने के बाद एंड में इस क्वेश्चन का आंसर हम सारे मिलके खुद दें। तो सवाल है कि government of India recently ban the financing of proliferation of weapons of mass destruction and their delivery systems. कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में weapons of mass destruction की प्रोलिफरेशन के लिए जो फाइनेंसिंग है और उसके साथ जो डिलीवरी सिस्टम है उसे प्रोहिबिट किया है, बैन किया है, नंबर वन। दूसरा है at present 12 countries possess nuclearweapons, कि प्रेजेंट में 12 कंट्रीज है जिनके पास nuclearweapons हैं। तो आपको सवाल है कि क्या 12 ही कंट्रीज है जिनके पास nuclearweapons हैं, इसको हम आ-, आगे देखेंगे। तीसरा ऑप्शन है कि Japanese in world war 2 used biologicalweapons on China, कि जो वर्ल्ड वॉर 2 था उसमें जापानीज ने biologicalweapons का यूज किया था चाइना के खिलाफ। biologicalweapons का मतलब होता है कि हम किसी माइक्रोब, किसी यू नो वायरस, बैक्टीरिया या ऐसे किसी पैथोजन या ऐसी किसी चीज का यूज करें जो लिविंग है।
समझ रहे हो, ये होते हैं biologicalweapons. तो ये तीन स्टेटमेंट्स हैं और इनके चार ऑप्शंस हैं। आप अपना आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, राइट आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में दे दूंगा। तो चलिए, लोकसभा ने अप्रैल 6 को यूनानिमसली यानी एकजुट होके एक मत से weapons of mass destruction and the delivery system prohibition of unlawful activities amendment bill 2022 को पास किया। क्या करता है ये? प्रोहिबिट करता है financing of proliferation of weapons of mass destruction. कोई अगर पैसा दे रहा है, फाइनेंस कर रहा है बनाने के लिए या फिर डिलीवरी के लिए, तो फिर उसको पूरे के पूरी तरह से हमने प्रोहिबिट किया है, बैन किया है। क्यों? To fulfil India's international obligations. International obligations मतलब कि भाई अब जैसे कि कई ग्रुप्स बने हैं, तो अब कई कहते हैं कि ठीक है जी, हमने अभी तक तो बैन तो लगाया है, लेकिन अब हम और ज़्यादा इसको दृढ़ बनाएं और ज़्यादा इसको टफ बनाएं ताकि फाइनेंसिंग भी ना हो पाए। तो इस चीज़ के लिए हमने इस ऑब्लिगेशन को पूरा करने के लिए इस अमेंडमेंट बिल को पास किया। ओरिजिनल एक्ट जो था, जैसे मैंने बताया, वो manufacturing, transport, transfer of weapons of mass destruction और देयर मीन्स ऑफ डिलीवरी, उसको क्या करता था, बैन करता था। तो अब बात करते हैं कि weapons of mass destruction ये होता क्या है। देखिए, ये जो टर्म है weapons of mass destruction WMD, इस किसके लिए कहा जाता है? न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल या chemicalweapons. आप सारे जानते हैं nuclearweapons, फिर biologicalweapons, जैसे मैंने बताया कुछ न किसी पैथोजन या किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसा किसी का यूज किया जाएगा, और केमिकल वेपन जहाँ पे केमिकल्स का यूज किया जाएगा। तो इन चीज़ों के लिए यूज किया जाता है जो कि बहुत सिग्निफिकेंट हार्म पहुंचा सकते हैं मैनकाइंड को, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकते हैं ह्यूमन रेस को, एनवायरनमेंट को, नेचर को, अर्थ को, किसी किसी कंट्री को। तो इसको कहा जाता है weapons of mass destruction. अब यूनाइटेड नेशन के मुताबिक देखो, अगर आपसे ये सवाल किसी ने पूछा, फॉर एग्जांपल आप किसी एग्जाम के मेंस में बैठे हैं या फिर आपको सवाल पूछा है कि weapons of mass destruction, what are weapons of mass destruction, तो आप क्या आंसर दोगे? जो यूनाइटेड नेशन की ऑफिशियल डेफिनेशन है आप उसमें वो लिखोगे, राइट? या फिर आपसे किसी ने इंटरव्यू में पूछ लिया तो भी आप, आपका जो आंसर है वो यही होगा। तो यूनाइटेड नेशन के मुताबिक एटॉमिक एक्सप्लोजिव वेपन्स, एटॉमिक जो एक्सप्लोजन करते हैं, एक्सप्लोजिव वेपन्स, फिर रेडियो एक्टिव मटेरियल वेपन्स, ऐसे कोई वेपन जहां से रेडियो एक्टिव मटेरियल्स रिलीज होते हैं। देन लीथल केमिकल, लीथल का मतलब होता है जानलेवा, तो लीथल केमिकल, biologicalweapons जो हमने पहले डिस्कस किए, एंड एनी वेपन या फिर कोई भी weapon developed in the future, कि ऐसा कोई वेपन जो फ्यूचर में बनाया जाए, विच माइट हैव करेक्टरिस्टिक्स, कि जिसके पास कोई ऐसे करेक्टरिस्टिक्स हों कंपेरेबल इन डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट, ऐसे करेक्टरिस्टिक्स जो डिस्ट्रक्शन कर सकते हैं।
पूरे के पूरे ह्यूमन रेस का, मैनकाइंड का, एनवायरनमेंट का, एनिमल्स का, जिनके करेक्टरिस्टिक्स क्या हों, डिस्ट्रक्टिव इफेक्ट हों, कंपेरेबल किसके साथ comparable, comparable to those of atomic bomb और अदर वेपन मेंशन अबव। जैसे कि मैंने आपको बताया एटॉमिक के साथ radioactive, lethal, chemical, biological, तो इस सारे के सारे जितने भी वेपन्स होंगे उन्हें कहा जाएगा weapons of massdestruction. आप समझ रहे हो? एक बार फिर देखो, atomic weapons, radioactive weapons, lethal chemicals, biologicalweapons, या फिर इनके अलावा और कोई भी वेपन जो फ्यूचर में बनाया जाए जिसके जो करेक्टरिस्टिक्स हों वो उतने ही डिस्ट्रक्टिव हों जितने इनके हैं, वो वेपन उतना ही डिस्ट्रक्टिव हो जितना ये वेपन्स हैं, तो उसको क्या कहा जाएगा? Weapons of mass destruction, WMD। ये ऑफिशियल है डेफिनेशन जो आपने कोई भी अगर पूछे तो जवाब देना है। और बेसिकली तो आप समझ ही गए कि किस किस को कहेंगे, न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल और केमिकल, या फिर और फ्यूचर में कोई ऐसा वेपन बनता है जिसके करेक्टरिस्टिक्स इनकी तरह हैं, इतने ही डिस्ट्रक्टिव हैं, तो उनको क्या कहा जाएगा? Weapons of mass destruction. तो आई होप आप ये समझ चुके होंगे। अब सबसे पहले कब यूज किए गए? देखिए, सबसे पहले लार्ज स्केल पे chemicalweapons का यूज किया गया वर्ल्ड वार वन में। किसके द्वारा? जर्मनी के द्वारा। जब जर्मन्स ने मस्टर्ड गैस का यूज किया, ठीक है, मस्टर्ड गैस सबसे पहला केमिकल जो लार्ज स्केल पे यूज किया गया था केमिकल वेपन, वो मस्टर्ड गैस किसके द्वारा? जर्मन्स के द्वारा, 1915 में लैंगे मार्क नाम के गांव में। तो सबसे पहले जो first large scale use of chemical weapons था वो हमें देखने को मिला वर्ल्ड वार वन में। जर्मन्स ने यूज किया मस्टर्ड गैस 1915 लैंगे मार्क ने। फिर, फिर आता है जापानीज। वर्ल्ड वार टू में इन्होंने biologicalweapons का यूज किया चाइना के खिलाफ, जो कि हमारे क्वेश्चन में भी था। तो जापानीज ने यूज किया वर्ल्ड वार टू में biologicalweapons का चाइना के खिलाफ। फिर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बारे में तो सभी जानते हैं कि इन्होंने वर्ल्ड वार टू में जापान के हिरोशिमा और नागासाकी में न्यूक्लियर बॉम्बिंग की थी। आप मेरे को कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि हिरोशिमा और नागासाकी दोनों में अलग-अलग बॉम्ब गिरे थे और दोनों का अलग नाम था। हिरोशिमा में जो बॉम्ब गिरा उसका क्या नाम था, नागासाकी में जो बॉम्ब गिरा उसका क्या नाम था। इन दोनों का जवाब मैं आपको दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो पहले आप कमेंट बॉक्स में बिना देखे आंसर दीजिएगा और राइट आंसर आप देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। अगर हम प्रेजेंटली बात करें तो 9 कंट्रीज हैं जिनके पास nuclearweapons हैं, 9 कंट्रीज। कौन कौन सी? US, Russia, France, UK, China, India, Pakistan, North Korea और इसराइल। ये सारी ये सारी 9 कंट्रीज हैं, 9 देश हैं जिनके पास इस समय nuclearweapons हैं।
अब बात करते हैं कि weapons of massdestruction, ये टर्म, ये एक्सप्रेशन कहाँ से आया। तो सबसे पहले चर्च ऑफ इंग्लैंड के लीडर आर्क बिशप ऑफ कैंटरबरी के द्वारा इस एक्सप्रेशन weaponsofmassdestruction का यूज किया गया था 1937 में। लेकिन कब किया गया? जब जर्मन और इटालियन फासिस्ट जो गवर्नमेंट्स थी उन्होंने स्पेनिश सिविल वॉर के समय बॉस्की, बॉस्की नाम के टाउन में एरियल बॉम्बिंग करी। तो जब बॉस्की टाउन में स्पेनिश सिविल वॉर के समय एरियन बॉम्बिंग हुई, किसके द्वारा? जर्मन्स और इटालियंस के द्वारा। तो उस समय कैंटरबरी के आर्क बिशप के द्वारा इस एक्सप्रेशन का यूज किया गया सबसे पहले। उसके बाद ये एक्सप्रेशन पॉपुलर तब हुआ जब यूएस और यूके ने इन्वेजन करी इराक की, इराक वॉर के समय। इन्होंने इस इन्वेजन को जस्टिफाई किया। जस्टिफाई कैसे किया कि इराक का उस समय लीडर था सद्दाम हुसैन, तो इन्होंने कहा कि हमने इन्वेजन इसलिए करी क्योंकि सद्दाम हुसैन ने weapons of massdestruction hide कर रखे थे, छुपाए रखे थे अपने देश में। तो उस समय सबसे ज्यादा ये पॉपुलर हुआ था। अब देखो, weaponsofmassdestruction के यूज को डिस्करेज करने के लिए काफी इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स इस समय बनी हैं। जैसे 1925 में आई जेनेवा प्रोटोकॉल। जेनेवा प्रोटोकॉल ने बैन किया था केमिकल और biologicalweapons का यूज। तो ये याद रखना कि जेनेवा प्रोटोकॉल में कौन-कौन से वेपन्स को यूज करना बैन था, केमिकल्स एंड बायोलॉजिकल। कब हुई थी ये? 1925 में। फिर आती है हमारे पास biologicalweapons convention 1972, chemicalweapons convention 1992। अब देखिए, ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ इस समय रशिया और यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है। यूक्रेन पहले रशिया का पार्ट था, USSR का, और क्यों हो रहा है ये लड़ाई, इसके ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, चाहे तो देख सकते हैं। यूक्रेन के देश के रिलेटेड जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपको जानने के लिए ज़रूरी हैं, उस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, चाहें तो देख सकते हैं। और USSR के ऊपर भी मैंने एक एमसीक्यू बेस्ड वीडियो बनाई है जिसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर किए हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं। अभी इनकी बात कहाँ से आई, क्योंकि रशिया और यूक्रेन ने भी एक दूसरे के ऊपर कई बार इल्ज़ाम लगाया है कि अभी ये जो वॉर चल रहा है उस समय कि कई बार रशिया कह रहा है कि यूक्रेन उनके खिलाफ, उनके आर्मी के खिलाफ केमिकल्स का यूज कर रहा है, कई बार यूक्रेन कह रहा है। तो इस समय ये जो टॉपिक मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आने वाले समय में किसी न किसी एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो ईयर्स भी याद रखना, chemicalweapons convention 1992, biological weapon convention 1972, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब आते हैं भारत पे कि क्या भारत ने इन कन्वेंशन को साइन किया है। बिल्कुल, हमने इंक भी किया है और रेटिफाई भी किया है दोनों की दोनों ट्रीटीज को।
चलिए अब आते हैं अपने सवाल पे कि क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हाल ही में weapons of massdestruction की प्रोलिफ्रेशन के लिए फाइनेंसिंग और उनके डिलीवरी सिस्टम के लिए फाइनेंसिंग इसको बैन किया? क्या बैन किया? बिल्कुल किया, तो ये बिल्कुल सही है। सेकंड है at present 12 countries possess nuclearweapons. इस समय 12 देशों के पास nuclearweapons हैं। तो क्या 12 देशों के पास हैं? बिल्कुल नहीं। कितने देशों के पास हैं? 9 के पास। कौन कौन से? US, Russia, France, UK, China, India, Pakistan, North Korea और इसराइल। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो कितनों के पास है? 9 के पास। तो ये क्या हो गया? गलत हो गया। थर्ड है कि the Japanese in World War 2 use biologicalweapons on China. तो हमने बिल्कुल देखा कि जापानीज ने वर्ल्ड वॉर 2 में biologicalweapons का यूज किया था चाइना के खिलाफ। तो 1 एंड 3, तो राइट आंसर क्या है? बी, 1 एंड 3। दूसरा क्या है? गलत है, तो B is the right answer. ये था इस वीडियो का एनालिसिस। आई होप आपको ये अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और ऐसी gk वीडियोस के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching.